Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. हमारी आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे himachal प्रदेश के अगस्त 2022 के करंट अफेयर। पार्ट वन को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट टू को। लेकिन डिस्कशन से पहले प्रीवियस ईयर्स में, प्रीवियस नहीं मैं कहूंगी लेटेस्ट ईयर्स में जो हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको देख लेते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्योंकि आप लोगों ने देख ही लिया होगा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं himachal जीके से भी, तो करंट अफेयर भी स्टेटमेंट बेस्ड पूछे जा रहे हैं। और मैंने यहाँ पर RFO के पेपर से और हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के पेपर से कुछ एक himachal के करंट अफेयर के क्वेश्चंस उठाए हैं, जिससे आप लोगों को एक आइडिया लग जाएगा कि इन एक्चुअल currentaffairs में से आप लोगों को पढ़ना क्या है, किस तरह के currentaffairs पूछे जा रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं पांच छह क्वेश्चंस को डिस्कस करके कि क्या-क्या वहां पर पूछा जा रहा है करंट अफेयर में से। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर एक प्रोजेक्ट से related, Which of the following are not correct about the Himachal Pradesh Forest Ecosystem Management and Livelihood Improvement Project? Himachal Pradesh one पारिस्थितिक तंत्र प्रबंधन और आजीविका सुधार परियोजना के बारे में क्या सही नहीं है? तो इसके बारे में आप लोगों से यहाँ पर छोटी-छोटी डिटेल भी पूछ ली गई है पूरे प्रॉपर, जैसे कि किस एजेंसी की सहायता से इसको शुरू किया गया है, इसके साथ-साथ ही कहां-कहां पर इसे इंप्लीमेंट किया गया है, और ये भी पूछा गया है कि जैसे एक पर्टिकुलर ईयर में 2020-21 में इसके लिए कितना बजट दिया गया है, कौन से बैंक्स हैं जो इसकी इंप्लीमेंटेशन के लिए हेल्प कर रहे हैं। तो ये सारा एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट से आप इस तरह के एक्सपेक्ट कर सकते हो, जैसे कि शिवा प्रोजेक्ट हो गया, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन प्रोजेक्ट हो गया, इस तरह से ये क्वेश्चंस बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया यहाँ पर कुछ एक यहाँ पर स्कीम्स। देखिए जो मैंने अभी तक क्वेश्चंस देखे ना RFO और एचएस के पेपर में, वो मैक्सिमम जो वहां पर कवरेज हुई थी वो हुई थी गवर्नमेंट स्कीम से, यानी कि गवर्नमेंट स्कीम्स में कैसे भी करके गवर्नमेंट स्कीम से ही क्वेश्चन पूछे गए थे, जो हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने कुछ एक स्कीम चलाई है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना, ये स्कीम इतनी बार आती है गिरिराज न्यूज़पेपर में, तो ये इतनी बार आती है कि कोई इंसान अगर ना भी उसको उसे भी याद हो जाए, जो पेपर ही देखता है ना उसको याद हो जाए इस स्कीम के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया था, यहाँ पर ना एक क्वेश्चन में तीन चीजें डाली गई है, तीन स्कीम्स के बारे में, तीन स्कीम्स को एक ही क्वेश्चन में पूछ लिया गया है। जैसे खेत संरक्षण योजना को पूछा है यहाँ पर, इसके साथ ही ये भी पूछा गया है कि एक नई स्कीम लॉन्च की है जल से कृषि को बल, ठीक है, इस स्कीम को भी पूछा है। कृषि से संपन्नता योजना को हेल स्टॉर्म से बचाने के लिए पूछा गया है। तो पर्टिकुलर स्कीम के बारे में अगर आप लोगों को पता है कि कौन सी स्कीम को किस चीज किस पर्पज के लिए लॉन्च किया गया है, इजीली आप इनको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो schemes are very important. Next है state government opened yak breeding centre at Kaimo and Kaito in Lahaul Spiti valley. Yak breeding centre, ये एक स्टेटमेंट्स दी गई है आप लोगों को यहाँ पर कुछ एक, और ये जो ब्रीडिंग सेंटर्स होते हैं ना, चाहे याक ब्रीडिंग पूछ लिया, हॉर्स ब्रीडिंग पूछ लिया, शिप ब्रीडिंग पूछ लिया, फिश ब्रीडिंग पूछ लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। जीके के पर्सपेक्टिव से भी कौन पहला था, कौन कहाँ पर है, ये भी पूछ ही लिया जाता है। ठीक, अब इसके बाद देखो यहाँ पर एक स्टेटमेंट ये दी गई है कि जून 2018 में himachal प्रदेश ने डिसाइड किया कि वो भूटान मॉडल ऑफ टूरिज्म को कुल्लू वैली के लिए अपनाएंगे। तो इसके साथ ही एक और से यहाँ पर स्कीम से क्वेश्चन पूछा गया है, इसी क्वेश्चन में स्टेटमेंट डाली गई है कि जो भी अनटैप्ड और अनएक्सप्लोर्ड जगहें हैं himachal प्रदेश की, उनके लिए आज पुरानी राहों से एक स्कीम लॉन्च की गई है। लेकिन अगर आप लोगों को पता होगा कि नई राहें नई मंजिलें योजना क्या है, तो भी आसानी से कर सकते हो फिर इन क्वेश्चंस को। साथ में ये भी एक स्टेटमेंट ऐड की है, to promote tourism in Himachal Pradesh the state government has given its nod to film making policy framed by department of tourism and civil aviation. अब देखो यहाँ पर ना एक क्वेश्चन में चार अलग अलग जगह से, चार अलग अलग टॉपिक से स्टेटमेंट्स ऐड की हुई हैं। तो अब आप लोग खुद ही देख लो कि कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये currentaffairs हो जाते हैं, चाहे himachal प्रदेश के ही हैं। RFO के पेपर में ना पाँच छः क्वेश्चन पूछे गए थे currentaffairs से 2020 इक्कीस इक्कीस का जो अभी हुआ है। तो आप लोग सोचो किसी एक पेपर में currentaffairs से ही इतने क्वेश्चन पूछे जाना इतने बल्क में, बहुत बड़ी बात है। 10 से 12 नंबर भी अगर किसी क्वेश्चन में 4 नंबर के भी पूछ रहे हैं ना, दो क्वेश्चन को दो दो नंबर के, तो भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि himachal के currentaffairs होते ही कितने हैं, पहले तो थोड़े से तो currentaffairs होते हैं, और इनको इनमें से अगर आपको 4 नंबर आ रहे हैं, आप सिक्योर भी कर ले रहे हो, तो बहुत अच्छी बात है ये। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, ये एक प्लानिंग डिपार्टमेंट ने एक डॉक्यूमेंट दिया था, रेडी किया था ईज ऑफ लिविंग का, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए कि इसमें क्या इन्वॉल्व था और क्या नहीं था, इसमें क्या सही है और क्या नहीं था सही यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी स्कीम्स ऐड की गई हैं, तो ये शक्ति ऐप, ऐप्स भी इंपॉर्टेंट है जो different departments time to time apps बनाते रहते हैं। और यहाँ पर बेटी अनमोल योजना से भी क्वेश्चन पूछा गया, ऐसा नहीं कि जो करंट में स्कीम चली है। देखो अब बहुत सारे लोग ना इस क्वेश्चन को भी पूछते हैं कि स्कीम्स कितने साल की याद करें, जैसे पिछले एक साल का करें या फिर उसके कितने टाइम तक, क्योंकि बहुत पुरानी भी पूछ ली गई होती हैं। देखो पुरानी वाली वही पूछी गई होती हैं जो न्यूज़ में रहती हैं, मैक्सिमम टाइम तो यही होता है, ठीक है। पुरानी स्कीम्स भी वही पूछी जाती हैं जो न्यूज़ में रही होती हैं, तो currentaffairs से टच रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर ये इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट स्कीम्स की चार पांच स्टेटमेंट्स ऐड करके एक क्वेश्चन आपका बना दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पर, ये एचएस के पेपर में ही आया था। ये फर्स्ट स्टेट है जिसने डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स को शुरू किया गया था। ये तो इससे इसी से पूछ लिया था डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स एक पर्टिकुलर टॉपिक, और हमने भी अपने currentaffairs में कवर किए थे ये क्वेश्चंस। 21 में अच्छे करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे गए थे। इसके साथ ही बजट और इकोनॉमिक सर्वे तो आप, मैंने शायद आप लोगों को किसी एक वीडियो में बताया भी है कि इकोनॉमिक सर्वे से तो एज इट इज़, मतलब एग्जामिनर ने भी इतनी पेन नहीं ली कि मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा मोल्ड करूं, टेढ़ा मेढ़ा करूं, कोई पेन नहीं ली है एग्जामिनर ने भी। डायरेक्ट किसी एक पर्टिकुलर पैराग्राफ को उठा करके क्वेश्चन डाल दिया है। इकोनॉमिक सर्वे पढ़ोगे और एचएस का पेपर देखोगे तो यही किया हुआ है। तो नेक्स्ट है The state government has taken an initiative towards good governance by setting up CM dashboard. ऐसा कोई इनिशिएटिव लिया है, इसके बारे में पूछा गया है क्वेश्चन uh, में। Bharat Net is an initiative of government of India to provide broadband services to the municipalities. Himswan was set up under e governance plan. तो पहले ना क्वेश्चंस आते थे जिसमें एक टॉपिक से आप लोगों को कोई एक चीज पूछ ली गई होती थी, ठीक है, लेकिन अब जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना उनमें एक ही क्वेश्चन में तीन चार करंट अफेयर को मिक्स करके पूछा जा रहा है, तो डिफिकल्ट तो कर ही दिया है इन लोगों ने लेवल। खैर, तो अभी आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि किस तरह से आप लोगों के लिए करंट अफेयर्स की छोटी छोटी डिटेल्स को देखना भी इंपॉर्टेंट हो गया है अभी, क्योंकि आप इग्नोर नहीं कर सकते कि पर्टिकुलर ऐसे फैक्चुअल चीज़ें तो पूछी नहीं जा रही हैं कि फलाना प्रोजेक्ट कहाँ के लिए किया है, कब हुआ था, इसके अलावा भी छोटी छोटी डिटेल्स भी यहाँ पर पूछी जा रही हैं। अब हम देख लेते हैं हमारे अगस्त 2022 के current affairs. First part discuss कर लिया था पहले ही। तो पहला क्वेश्चन हमारा करंट अफेयर का बनता है यहाँ से, HP crop diversification project in Himachal Pradesh is supported by which of the following agency. तो जिका यानी कि जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी इस प्रोजेक्ट को सपोर्ट कर रही है, विविधीकरण हिमाचल प्रदेश फसल विविधीकरण परियोजना की। दो फेजेस में ये प्रोजेक्ट को चलाया जा रहा है। पहला फेज पहला फेज सिर्फ पांच डिस्ट्रिक्ट में चलाया गया था और दूसरे फेज को पूरे के पूरे जो बारह डिस्ट्रिक्ट है उनमें चलाया गया था। जो सेकंड फेज चलाया हुआ ना, इसके लिए कॉस्ट थी एक हजार दस पॉइंट सिक्सटी करोड़ की। ऑब्जेक्टिव क्या है? बेसिकली इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो है स्टेट में क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को लाना, यानी कि जो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन है उसका एक सक्सेसफुल मॉडल बनाना। डाइवर, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन मत, नाम से ही आप लोग मतलब समझ पा रहे हो यहाँ पर कि जो क्रॉप्स हैं उनमें डाइवर्सिफिकेशन लाना, उनमें विविधीकरण लाना, अलग अलग तरह की जो क्रॉप्स हैं उनको इंट्रोड्यूस करना। इसके साथ ही जो वेजिटेबल कल्टीवेशन एरिया है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में ढाई हजार हेक्टेयर से सात हजार हेक्टेयर करना है 2031 तक। इस प्रोजेक्ट में जो एरिया है प्रोजेक्ट के थ्रू करेंगे। और इसका जो बेसिक एम है, अब देखिए ये तो हमने देख लिया कि क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन करना है, यानी कि साथ में ये भी है जैसे ट्रेडिशनली जो क्रॉप्स को ग्रो करवाया जा रहा है उसके अलावा अदर क्रॉप्स को भी प्रमोट करना है कि उनको भी ग्रो करवाया जाए। कैसे किया जाएगा ये? इसके लिए जो लोग हैं उनको नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि इरिगेशन फैसिलिटीज होगी, सिंचाई की बे, बेसिक सुविधाएं दी जाएगी, इसके साथ साथ ही फार्म एक्सेस रोड्स दिए जाएंगे। फार्मर्स जो हैं उनको vegetable food grain cultivation, post harvesting, जब आप हार्वेस्ट कर रहे हो फसल को उसके बाद क्या क्या स्टेप्स आपको लेने चाहिए, इन सब चीजों के लिए प्रॉपर टेक्निकल ट्रेनिंग भी दी जाएगी, तभी सक्सेसफुल होगा ये प्रोजेक्ट। इसके साथ ही और लेकिन जो मैंने आपको पहले ही बताया कि पांच डिस्ट्रिक्ट में पहले किया गया था, ये डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं ये भी आप लोग ध्यान रख लीजिए। बिलासपुर, कांगड़ा, हमीरपुर, मंडी और ऊना 2011 से शुरू कर दिया गया था वहां पर, ठीक है। और सेकंड तो मैंने आपको बता ही दिया कि सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट में इसको इंप्लीमेंट किया गया है।
ओवरऑल गोल अगर हम देखें इस प्रोजेक्ट का तो वो यही है कि जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम को बढ़ाया जाए, पर यूनिट एरिया जो फार्मर्स की इनकम है उसे बढ़ा दिया जाए। अब न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में ये इसलिए था कि हमीरपुर का जो क्रॉप कलेक्शन सेंटर है उस उसको मतलब वो इतना ख़राब हो चुका है कि अब उसे डंप गार्बेज के लिए यूज़ किया जा रहा है। तो ये था himachal Pradesh crop diversification project, और इसे हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं अपनी पुराने currentaffairs की वीडियो में, और किस मंथ का था ये मुझे पर्टिकुलर याद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, who has been appointed as new chairperson of Himachal Pradesh Public Service Commission. तो Himachal Pradesh Public Service Commission के जो नए चेयरमैन बने हैं वो एक आईपीएस ऑफिसर है रामेश्वर ठाकुर। इससे पहले जो डॉक्टर रचना गुप्ता हैं, मेंबर थी ये Himachal Pradesh Public Service Commission की, इन्हें अपॉइंट किया गया था चेयरपर्सन, लेकिन अपने कुछ एक व्यक्तिगत कारणों से इन्होंने चेयरपर्सन के अपॉइंटमेंट के लिए मना कर दिया। तो 26 अगस्त यानी कि आज के दिन ही इन्होंने ये ओथ ऑफ ऑफिस ली, राजभवन में गवर्नर ने इनको ओथ दिलाई आईपीएस ऑफिसर रामेश्वर ठाकुर को। तो इंपॉर्टेंट है ये भी new chairperson Himachal Pradesh Public Service Commission के जो चेंज हो गए हैं। बहुत सारे लोग तो फिर डॉक्टर रचना गुप्ता पे टिक लगा के आएंगे अगर पूछ भी लिया गया तो। आसान चीजों को ज्यादा गलत करते हैं। नेक्स्ट आ गया, Pori festival is celebrated in which of the following district recently. Pori उत्सव को कहां पर मनाया गया? तो पोरी उत्सव को मनाया गया लाहौल स्पीति में, त्रिलोकीनाथ मंदिर में। तीन दिन तक लंबा ये फेस्टिवल चलता रहा। त्रिलोकीनाथ मंदिर जो है लाहौल स्पीति का बहुत ज्यादा फेमस है। त्रिलोकीनाथ के साथ एक और कौन सा मंदिर है लाहौल स्पीति का जो बहुत ज्यादा फेमस है, किसी माता का मंदिर है? कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बताओगे। अब त्रिलोकीनाथ मंदिर को यहाँ पर लॉर्ड शिवा को पूजते हैं, हिंदू और बुद्धिस्ट दोनों तरह के लोगों के द्वारा ये पूजा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which community of Transgiri area of Sirmaur is demanding ST status. कौन सा समुदाय है जो एसटी दर्जे की मांग कर रहा है? तो ये है Hati community. Hati community Transgiri area में रहते हैं ये लोग सिरमौर के, और ये लोग 2016 से ऑनवर्ड्स ये मांग कर रहे हैं कि हम लोगों को भी भाई एसटी स्टेटस दिलवा दो। और जो अब लग रहा है कि इनको शायद मिल ही जाएगा, क्योंकि पांवटा साहिब में जब प्रगतिशील himachal स्थापना के 75 वर्ष का समारोह हो रहा था तो वहां पर आए थे बीजेपी प्रेसिडेंट जेपी नड्डा। इन्होंने यहाँ पर कहा था कि ये एक्टिवली ले रहे हैं इनकी इस डिमांड को कि जो ट्रांसगिरी एरिया के लोग हैं सिरमौर के, इनको एसटी का स्टेटस दिया जा सके। और आज की न्यूज में भी आया था सुबह, जो हमारे सीएम है वो भी यही कह रहे थे, कहीं पर ये प्रगतिशील himachal स्थापना के 75 वर्ष का समारोह हो रहा था, सुबह भी उन्होंने सुबह न्यूज में आया था कि तब भी इन्होंने यही कहा था कि गुड न्यूज जल्दी ही मिलने वाली है सिरमौर को हाटी कम्युनिटी के रिगार्डिंग। तो लग तो रहा है कि 100% इनको ये एसटी स्टेटस मिल ही जाएगा, लेकिन फिर भी देख लेते हैं आगे, प्रोटेस्ट भी हो रहा है इसके खिलाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Takrala where poultry centre training centre is being opened is in which of the following district. पहले ना मोस्टली इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते थे प्रीवियस ईयर्स को, अगर आप लोग देखोगे कि कोई पर्टिकुलर जगह है, अगर वो न्यूज़ में है, यहाँ पर कुछ हो रहा है तो वो कहाँ पर है, किस जिले में है। जैसे रंगरीक जहाँ पर दो मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है वो किस जिले में है। इस तरह के क्वेश्चंस पहले भी बहुत, पहले प्रीवियस ईयर्स में काफ़ी पूछे जाते थे।
तो ये ऊना डिस्ट्रिक्ट में है। ऊना डिस्ट्रिक्ट से ही रिलेटेड एक और क्वेश्चन यहाँ पर अब ये है कि centre of excellence in dairying and centre of for training member of Panchayati Raj institutions at Basal village is being set up with help of which country. किस देश की मदद से ये डेयरी में उत्कृष्टता केंद्र को बसल गांव में स्थापित किया जा रहा है? डेनमार्क, पहले भी हम अपने करंट अफेयर में से डिस्कस कर चुके हैं। और यहाँ पर बहुत ही एडवांस्ड फैसिलिटीज आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी, जैसे कि जो मिल्किंग है और क्लीनिंग है वो रोबोट्स के द्वारा यहाँ पर की जाएगी। तो बसल विलेज किस डिस्ट्रिक्ट में है? बसल विलेज आपका ऊना डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which district hospital received the first award of Kayakalp of the hospitals in 2021 और 22? कायाकल्प का किसे अवार्ड मिला है पहला अवार्ड? तो ये मिला है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट का जो रीजनल हॉस्पिटल है उसे मिला है। 2017-18 में भी इसे ये अवार्ड एक बार मिल चुका है। क्यों दिया जाता है ये? बेसिकली स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत जो कोई भी हॉस्पिटल अगर नेशनल क्वालिटी एश्योरेंस स्टैंडर्ड्स को पूरा करता है, इसके अंतर्गत सही तरीके से परफॉर्म करता है, तो उन्हें ये अवार्ड दिया जाता है। और उस समय जिस, जिनके समय पर ये अवार्ड मिला है रीजनल हॉस्पिटल को, उस समय वहां के जो चीफ मेडिकल ऑफिसर थे वो थे डॉक्टर सुशील चंद्र शर्मा, ठीक है। इनको भी अभी एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है, ठीक है। इसके साथ ही इन्हें 2019 में स्टेट का पहला अवार्ड, सबसे ज्यादा इन्होंने आयुष्मान भारत और हिमकेयर स्कीम्स के अंतर्गत कार्ड बनवाए थे, इसके लिए इन्हें स्टेट का फर्स्ट अवार्ड भी 2019 में मिल चुका है। तो ये दो, इसमें दो कर-, दो न्यूज इकट्ठा कंपाइल की गई हैं। एक तो इसे कायाकल्प अवार्ड जो मिला है और इसी के ही जो चीफ मेडिकल ऑफिसर है इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है, choose the correct statement. Vikas Thakur won silver medal in Commonwealth Game 2022 in javelin throw. गलत है, वेट लिफ्टिंग में मिला था इनको अभी सिल्वर मेडल। नेक्स्ट है, he belongs from Mamlik village Solan district. ये भी गलत है, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? पतनौर नियर टोनी देवी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। लेकिन आप लोग मुझे बताओगे कि ये बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है हिमाचल प्रदेश की, जो ममलिक विलेज सोलन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं, फीमेल हैं, ऑलराइट। तो बहुत ही फेमस है, हजारों बार हम उनको डिस्कस करते हैं करंट अफेयर्स में, करते रहते हैं। कमेंट सेक्शन में बताओगे अगर आपको लोगों को याद आ रहा होगा तो। नेक्स्ट है, this was his third medal in Commonwealth Games. ये बिल्कुल सही है, पहले भी डिस्कस कर चुके हैं पिछले पार्ट में ही कि कॉमनवेल्थ गेम्स में इनका ये थर्ड मेडल था इस बार का, तो थर्ड ओनली यहाँ पर करेक्ट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sarahan where state level Independence Day function was held in which district of Himachal Pradesh. Sarahan ये जगह कहां पर है जहां पर स्टेट लेवल का इंडिपेंडेंस डे फंक्शन मनाया गया, तो ये है आपके सिरमौर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है वज्र प्रहार इज एक्सरसाइज बिटवीन, किन दो देशों के बीच में ये वज्र प्रहार एक्सरसाइज है? तो इंडिया और यूएस के बीच में है। न्यूज में ये इसीलिए यहाँ पर इंक्लूड किया गया है क्योंकि इसका जो थर्टींथ एडिशन है बकलो में हो रहा है। बकलो कहां पर है? चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, himachal प्रदेश के स्पेशल फोर्स ट्रेनिंग स्कूल में हो रहा है। Next question, in which district of Himachal Pradesh is Shinkula pass where first trial of HRTC run successful? किस जिले में शिंकुला दर्रा है जहां पर एचआरटीसी का पहला परीक्षण सफल रहा? शिंकुला पास है आपका मनाली में, ऑलराइट, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। फायदा क्या होगा इससे? पहली बार अब यहां पर एचआरटीसी बस चलेगी तो फायदा जंस्कर वैली को है, जंस्कर घाटी के लोगों को, क्योंकि जिस तरह से लेह में टूरिज्म बढ़ा है उसी तरह से अब जो जंस्कर घाटी है वहां पर भी टूरिज्म बढ़ेगा। शिंकुला पास की जो हाइट है वो 16,703 फीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Vaid Singh Surat Indian freedom fighter जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं आपके सिरमौर जिला से। न्यूज में ये क्यों थे? न्यूज में इसीलिए थे क्योंकि अभी मैंने पीछे आपको बताया कि जो सराहन है वहां पर स्टेट लेवल का इंडिपेंडेंस डे मनाया गया था। वहां पर जो हमारे सीएम हैं उन्होंने दो लोगों के नाम लिए थे स्पेसिफिकली, एक डॉक्टर वाई एस परमार और दूसरे वैद सिंह सूरत, कि इनका बहुत ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है जो हमारा himachal आज का है इसको बनाने के लिए। तो डॉक्टर वाई एस परमार के बारे में तो हम डिस्कस करते ही रहते हैं बहुत बार, आज हम वैद सिंह सूरत जी के बारे में कुछ एक जान लेते हैं। ये सिरमौर के हब्बन विलेज के रहने वाले हैं और ये एक आयुर्वेदाचार्य थे। सिरमौर प्रजा मंडल के फाउंडर मेंबर थे ये, और इसके साथ ही जो पजौता सत्याग्रह है उसके लीडर थे। ऑलराइट, न्यूज में क्यों थे ये तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। इंडियन फ्रीडम फाइटर थे वैद सिंह सूरत। नेक्स्ट अब कुछ एक इस तरह के currentaffairs हैं जिनके बारे में आप लोगों को थोड़ा थोड़ा पता होना ही चाहिए, जैसे कि लंपी स्किन डिजीज बहुत सारा चला है आजकल, किसमें चला है? कैटल्स में चला हुआ है। इसके साथ साथ ही दो जजेस हाई कोर्ट के नियुक्त हुए हैं अभी, एक तो सुशील कुकरेजा और दूसरे हैं वीरेंद्र सिंह। गवर्नर ने अभी रिसेंटली इनको ओथ दिलाई है। himachal प्रदेश के जो हाई कोर्ट है उनके चीफ जस्टिस कौन है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। नेक्स्ट है river of sorrow of Himachal Pradesh कौन सी है? तो स्वान रिवर है। किस जिले में बहती है ये? ऊना में बहती है स्वान नदी। मानसून में, क्योंकि इसमें मानसून में ये नदी बहुत सारा नुकसान करती है ऊना जिले में, तो इसलिए इसे रिवर ऑफ सॉरो कहा, कहा जाता है himachal प्रदेश का। नेक्स्ट है Himachal Pradesh state Olympic games कहां पर होस्ट की जाएगी? तो ऊना और कांगड़ा मिलकर के इसे होस्ट करवा रहे हैं। प्रीवियस पार्ट में भी ये डिटेल में डिस्कस किया है कौन कौन सी गेम्स कहां कहां पर हो रही है। नाबार्ड यानी National Bank for Agriculture and Rural Development के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये बने मोहम्मद मुस्तफ़ा। और न्यू पुलिस डिस्ट्रिक्ट बना है नूरपुर, उसके पहले एसपी कौन बने हैं? तो ये बने हैं अशोक रत्न। पहला, दूसरा है ना ये पुलिस डिस्ट्रिक्ट नूरपुर, पहला कौन सा है कमेंट सेक्शन में बताना मुझे।
अब जो हमने फर्स्ट पार्ट डिस्कस किया था अगस्त 2022 का, मैंने सोचा कि क्यों ना उसके भी कुछ एक क्वेश्चंस मैं यहाँ पर इंक्लूड करूं। बहुत डिटेल में तो हम इन्हें नहीं डिस्कस करेंगे, जस्ट एक हाईलाइट की आप लोगों का रिवीजन हो जाए, आप लोगों को पता चले कि हमने, जिन लोगों ने नहीं भी देखा है प्रीवियस पार्ट तो वो जाकर के प्रीवियस पार्ट देख लें। तो पहला स्टेट कौन सा है जिन्होंने हॉर्टिकल्चर पॉलिसी को इंट्रोड्यूस करवाया है? हिमाचल प्रदेश ऐसा पहला स्टेट बनेगा देश का जिन्होंने हॉर्टिकल्चर पॉलिसी को इंट्रोड्यूस करवाया है। अभी जो हॉर्टिकल्चर पॉलिसी है मैंने अगस्त 2022 के फर्स्ट पार्ट में से बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। चार पांच मिनट जो है शुरू में वो हमने हॉर्टिकल्चर पॉलिसी को ही डिस्कस किया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके जो सारे पॉइंट्स है वो आप लोगों के लिए preliminary as well as main exam के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ गया dash district got first rank in rankings released by home ministry for timely helping people and FIR. FIR file करने के लिए और लोगों की समय समय पर टाइम से हेल्प करने के लिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसे फर्स्ट रैंक मिला है? होम मिनिस्ट्री की रैंकिंग्स, होम मिनिस्ट्री ने जो रैंकिंग जारी की है तो चंबा को मिला हुआ था फर्स्ट। रेणुका ठाकुर क्रिकेटर है, कहां से बिलोंग करती हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से? शिमला से बिलोंग करती हैं। विकास ठाकुर जो एक वेट लिफ्टिंग में जिनको मिला था अभी कॉमनवेल्थ गेम्स में सिल्वर मेडल, वो कहां से बिलोंग करते हैं? हमीरपुर में, हमीरपुर से। प्लास्टिक बैन कब हुआ था हिमाचल प्रदेश में? प्लास्टिक बैन हुआ था आपका दो हज़ार नौ, 2009 में हो गया था प्लास्टिक बैन। अब नेक्स्ट है एशियन राफ्टिंग चैंपियनशिप किस जिले में कंडक्ट करवाई गई हैं? तो ये कंडक्ट करवाई गई हैं आपके जिला कुल्लू में। कितने टीचर्स हैं जिन्हें नेशनल टीचर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है? तीन हैं, नाम भी मैंने बताए हुए हैं प्रीवियस जो फर्स्ट पार्ट है उसमें आप लोग इनको डिटेल में देख सकते हो। जो भी सारे डिटेल में अगर आप लोगों को ये देखने हैं फर्स्ट पार्ट में जाके देख सकते हो। कौन सी पहली सिटी काउंसिल है हिमाचल प्रदेश की जिसे ओडीएफ प्लस प्लस का स्टेटस मिला, दर्जा मिला है? तो ये है मनाली। इंटरनेशनल फेयर स्टेटस किसे दिया गया अभी रिसेंटली? तो ये दिया गया आपके मिंजर फेयर को। इसके बारे में भी हमने डिटेल में देखा था मिंजर फेयर के बारे में। तो ये थे हमारे अगस्त 2022 के करंट अफेयर्स। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल है। और सारे करंट अफेयर्स हमने डिस्कस किए हैं जनवरी से लेकर अभी तक के, तो पूरे कॉन्टिन्यूटी में। अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं, चैनल पर नए हो तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप सारे हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स देख सकते हो। तो चलिए आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग सारे करंट अफेयर्स देखते रहिए और अच्छे से पढ़ते रहिए।